प्रिदेश भी सरमसार हुआ है और इसको लेकर कई लोगों ने बहुत सारा क्रोध, नाराजी, गुस्सा, मैं समझते हूं कि जो जिस तरह की घटना है, किसी भी बेक्ति को एक दम हिला देने वाला, जन्जोड देने वाला, जो कि आप समझते हैं कि मैं मनिपूर की ऐजे गव परनर होने के नाते, आज मेरे प्रिदेश में इस तरह की घटना होना, ये मेरे मनिपूर प्रिदेश वासियों के लिए भी एक बहुत बड़ा मतलब, ऐसा ऐसी घटना उनको भी बहुत दुख हुआ होगा, कोई भी हो, किसी भी तरह की हमारी जो बहने हैं, और इस तरह से जिन बेक्तियों ने किया है, ये बहुत ही हैवानियत कहना चाहिए, और ऐसे लोगों के ऊपर तो जितनी से कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए, उनको देना चाहिए, और जहां तक सवाल है, मैंने आज देजी पी को भी बुलाया था, पूरी बात को संज्यान में लिया, औ और मैंने कहा कि जितनी जल्दी हो सके, उन सारे आरोपियों जुनों ने इस तरह का दुसकर्म किया है, उनको गिरापतार करें, और कड़ी से कड़ी कारवाई करें, और जिस थाने में, चार मई की जब ये गटना हुई थी, और अठारा को जब रिपोर्ट हुई थी, तो अ मैंने निर्देश दिया है DGP को कि पुलिस डिपार्टमेंट से भी उन अधिकारियों को भी नोटिस जारी करें, पूछे, अगर दोसी है तो उनकी उपर सक्त कारवाई करें, ताकि ऐसी कारवाई भी करें, कड़ी से कड़ी, ताकि दूसरे लोगों को भविस में इस तरह क मतलब दूसास ना हो, पूरे देश के लिए भी एक बैसे हो, कि ऐसे ब्यक्ति जो इस तरह की मतलब एक घरनित और है भी मतलब एक जो जिसको क्या बोलती है कि जिनकी सर्म, लज्या, मतलब कहना चाहिए कि एक आमानवीता की हद हो गई, जिसको जितनी निंदा करना चाहिए, वो भी कम है, और मैं चाहती हूँ कि ऐसे लोगों की उपर सक्त कारवाई हो, और इस प्रदेश के लोगों को भी मैं यही कहना चाहूंगी, कि ऐसे सर्मना घटना के बाद कम से कम जो आज प्रदर्शन हो रहा है, विरोध हो रहा है, हिंसक गतिविदी, उनको समात करना चाहिए, और एक मंच पर, दोनों, सब लोग बैट कर, और जो भी उनकी मांग है, डिमांड है, यह उसका समाधान बैट के ही सुल जाया जा सकता है, हिंसा से किसी का भी समाधान नहीं हो सकता है, किसी का भी लाब नहीं हो सकता है, और इसलिए मैं चाहूंगी कि ऐसे लोगों को जितनी जल्दी हो सके कारवाई होनी चाहिए, देखिए, जहां तक है केंडर के जो हैं, सरकार इस पे पूरा ध्यान दे रही है, 60,000 बीएसे आसाम राइफल, CRP, आपका रेपिडेक्स फोर्स और तवाम पुलिस, तवाम मिलाखे आज 50, 60,000 की संख्या में हैं लोगों की सुरिक्षा कर रही हैं, और इसलिए बहुत लोगों की पता नहीं अगर ये फोर्स नहीं रहती, मैं तमाम फोर्स के जवानों को मैं बधाई द धन्यवाद देती हूं उन सारे अधिकारियों को कि आज मनीपूर की जो जनता की सुरिक्षा और रक्षा करने में उनकी बहुत बड़ी भूमी का रही है, और मुझे विश्वास है कि लोगों से मैं यही अपील करना चाहती हूं कि हिंसा छोड़े, विरोध छोड़े और ए फिर से एक नई सुरुवात करें और इस मनीपूर को फिर से एक नई विकास की दिसा में हम आगे बढ़ाएं, यही में मनीपूर की प्रिदेश की जनता से कहना चाहती है। मैंने निर्देश दिया है। सांती तो आएगी लेकिन जो आज एक दूसरे का जो प्रिती जो एक नफरत है, कम्नुटी वाई जो चल रहा है, मेथी वर्चस कुकी का, इन लोगों का जो भी कुछ दिमांड है, मांग है, जो भी कुछ है, इन सब को एक सांत बिठा के और इस अपील कर, मैंने सबी लोगों से अपील की, पॉलिटिकल पार्टी, सामाजिक संस्ताएं और सबी नेता जो लोग मेरे पास आये थे, इन सब लोगों से भी कहा कि इस मनिपूर में पीस लाने के लिए आप सब लोग सहयोग करें, अपील करें यहां की जनता को, कि यह हिंसा छोड़ें और एक दूसरे के साथ एक सद्वावना बनाएं और मैं समझती हूँ कि सभी लोग यहां आकर अपनी अपनी बात और यहां के लोगों से अपील भी की, सारे राजनितिक दल आये और वो भी चाहते हैं कि पीस आये, यहां धार्मिक संस्ताओं के अलग-अलग सभ अभी धर्मों के 10-12 लोग आये दिली से, मेरे से मुलाखात की, उन्होंने भी प्रात्ना की, यहां में सांती लाने के लिए और कहा भी कि हम कोशिस करेंगे सब अपनी अपनी कम्यूटी में जाकर और इसको पीस लाने के लिए उन सब लोगों को समझाएंगे और मैं समझती कि ऐसे समय मनिपूर एक बहुती नाजुक और गंभीर एक चुनोती से जूज रहा है यहां के लोग और इस समय उनको एक बीच में आकर और सब को मिलकर यहां लोगों को एक प्रकार से सांती लाने की अपील करें, लोगों को समझाएंगे तो मैं समझती कि जल्दी ही सांती जया जाएंगे तो